जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Vladimir Putin, इस नाम को कौन नहीं जानता। पूरे दुनिया के जितने भी देश हैं वो सभी कहीं ना कहीं रशिया से किसी ना किसी बात को लेकर दबते ही रहते हैं। अमेरिका जो कि हर किसी को आंख दिखाता रहता है, वो भी रशिया से दो दो हाथ करने के पहले सोचता है, बातचीत करता है। अभी इस समय दुनिया वर्ल्ड वॉर थ्री के मुहाने पर खड़ी हुई है। कई देश हैं जो कि ukraine के साथ हैं, कई देश हैं जो कि रशिया के साथ हैं, और कई देश हैं जो कि तटस्थ बैठे हैं। उन तटस्थ देशों में भारत भी एक देश है। लेकिन ऐसे में ये बात सभी जानते हैं कि भारत का जो झुकाव है वो नेचुरली रशिया की तरफ ही है। तो ऐसे में Vladimir Putin के बारे में बात की जानी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो एक बहुत ही काबिल जासूस रह चुके हैं। और ऐसे में जो भी कुछ निर्णय इस समय युद्ध के मैदान में लिए जा रहे हैं, उन सभी निर्णयों में कहीं ना कहीं एक जासूस की सोच भी नज़र आती है। मुझे जो बात सबसे ज़्यादा हैरान करती है वो ये है कि कैसे सिर्फ एक व्यक्ति की कोशिशें उसे वो सब हासिल करा देती हैं जो दुनिया की सेनाएं नहीं दे पाती। ये शब्द हैं रूस के राष्ट्रपति Vladimir Putin के, जो इन दिनों ukraine के साथ जंग की वजह से खबरों में बने हुए हैं। putin ने ये बातें उस समय कही थी जब उनकी उम्र करीब पचास साल की थी। उस समय उनकी आत्मकथा फर्स्ट पर्सन रिलीज हुई थी और उसमें ही उन्होंने ये कहा था। putin ने इससे पहले ये भी कहा था कि एक जासूस पूरी दुनिया का भविष्य तय कर सकता है। आज वो एक राष्ट्रपति हैं, लेकिन उन्होंने सोवियत संघ की इंटेलिजेंस एजेंसी केजीबी के लिए साथ अपना प्रोफेशनल करियर शुरू किया था और आज putin वही हैं जहां वो हमेशा से पहुंचना चाहते थे। सन उन्नीस सौ अड़सठ में आई Russian spy film the shield of sword और कोल्ड वॉर थ्रिलर्स को देखने के बाद putin ने केजीबी को ज्वाइन करने का फैसला किया था। वो हमेशा से जासूस बनना चाहते थे और उन्हें जानने वालों की माने तो आज ukraine में दुनिया जो कुछ देख रही है वो उसी जासूस से दिमाग की उपज है। एक राष्ट्रपति के तौर पर वो जो भी फैसले लेते हैं उन पर एक एजेंट लाइफ का असर साफ नजर आता है। सिर्फ पंद्रह साल की उम्र में केजीबी के डायरेक्टर के पास जाकर उनसे नौकरी की मांग सिर्फ putin ही कर सकते थे। ठुकराए जाने पर उन्होंने सोचा कि या तो मिलिट्री ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी या फिर अपनी पढ़ाई को अपग्रेड करना पड़ेगा और तभी वो एक सफल सिपाही बन सकेंगे। putin की माने तो उस समय उन्होंने ठाना था, उसे हासिल करके उनके माँ-बाप भी उनको नहीं रोक पाए। उनके माता-पिता नहीं चाहते थे कि वो केजीबी के एजेंट बने। यूनिवर्सिटी के आखिरी साल में एक अनजान शख्स ने putin को वो असाइनमेंट दे दिया जिसका वो बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। पाँच साल के लिए उन्हें स्पाई ट्रेनिंग मिलनी थी और इसके बाद वो केजीबी के जासूस बन जाते। putin ने हमेशा खुद को छिपाकर रखा और एक सफल जासूस साबित हुए। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा के फोटोग्राफर रहे पीट सुजा भी बतौर एजेंट putin के टैलेंट के कायल थे। सुजा ने एक फोटोग्राफ शेयर करते हुए बताया था कि जिस समय पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन मॉस्को पहुंचे थे, उस समय putin बतौर टूरिस्ट रेड स्क्वायर पर मौजूद थे। वो उनके हर कदम पर नजर रख रहे थे। हालांकि putin ने सुजा के इस दावे को खारिज कर दिया था। अमेरिकी विदेशी विभाग में मनोवैज्ञानिक और मॉस्को में पाँच साल गुजारने वाली डॉक्टर केनेथ की माने तो putin एक निर्दयी, ताकतवर और अति महत्वाकांक्षी लीडर है जो रूस के लिए अपना सम्मान चाहता है। केनेथ की माने तो putin न सिर्फ रिस्क लेने में यकीन करते हैं बल्कि वो काफ़ी सोच विचार कर कोई फैसला लेते हैं, लेकिन वो दुनिया में एक अशांति फैलाने वाले नेता के तौर पर करार देती हैं उनको। putin ने एक बार खुद को रूस का सीईओ तक कह डाला था।
वहीं फियोना हिल और क्लिफर्ड ग्रेटी ने mister Putin operative in Kremlin में लिखा है कि पुतिन की स्टाइल किसी माफिया फैमिली से आने वाले डॉन की जैसी है, जिसने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी दुख देखे हैं। एक डॉन जिसकी माँ भूख की वजह से मरते मरते रह गई और इकतालीस साल की उम्र में जिसने अपने बेटे को खो दिया। फियोना और क्लिफर्ड की माने तो पुतिन के दिमाग पर अपनी ज़िंदगी की मुश्किलों का काफ़ी ज़्यादा असर देखने को मिलता है। वहीं एक जर्मन टीचर वेरा गुरेविच की माने तो पुतिन कभी ऐसे लोगों को माफ़ नहीं करते जिन्होंने उन्हें धोखा दिया हो या फिर उनके साथ बुरा बर्ताव किया हो। जूडो में आठवीं डिग्री के ब्लैक बेल्ट हासिल करने वाले पुतिन ने बतौर एजेंट सन उन्नीस सौ पचासी में पूर्वी जर्मनी के ड्रेसडेन में एंट्री ली थी। सन उन्नीस सौ नवासी में जब बर्लिन की दीवार गिराई जा रही थी तो केजीबी के ऑफिस को घेर लिया गया था। पुतिन ने सुरक्षा के लिए सोवियत संघ की टैंक यूनिट को बुलाया, लेकिन किसी ने उनकी नहीं सुनी। उनके जर्मन बायोग्राफर बोरिस की माने तो ये वही पल था जिसने पुतिन को बेचारा महसूस कराया था। उन्होंने तभी ठान लिया था कि वो सबसे मजबूत इंसान बनेंगे और यहाँ से ही उन्होंने ग्रेट रूस का सपना भी देखा था। बोरिस की माने तो पुतिन को समझने के लिए एक और पुतिन की ज़रूरत पड़ेगी। साल 2000 में राष्ट्रपति बनने के बाद वो जॉर्जिया और सीरिया में युद्ध के लिए जिम्मेदार रहे। साल 2014 में रूस ने क्रीमिया को ukraine से अलग कर दिया। अब ukraine की जंग जारी है। फरवरी में जब ये जंग शुरू हुई थी तो कई लोगों को लगा था कि बहत्तर घंटे में खेल खत्म हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। डॉक्टर केनेथ डेकेल्वी कहती हैं कि पुतिन को अच्छी तरह से मालूम है कि वो क्या कर रहे हैं। पुतिन ने फर्स्ट पर्सन ने कहा कि युद्ध जीतने के लिए एक व्यवहारिक रवैया जरूरी है। हमेशा जीत के लिए सोचते रहने पर ही जीत मिलेगी और यही इस समय पुतिन के कामों से भी साफ-साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। और इसीलिए दुनिया में कई सारे लोग हैं जो कि पुतिन के खिलाफ होने के साथ-साथ उनसे प्रभावित भी होते हैं। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल नहीं। जय हिंद, जय भारत।